इस नेशनल पार्क में एंटर होने के बाद अंदर जो मूव करने के लिए आपके पास दो साधन है या तो आप इस तरीके से जैसे आप मेरे पीछे देख सकते हैं इस तरीके से कैंटर कर सकते हैं या फिर जो स्मॉल जिपसी होती है वो कर सकते हैं ठीक है और टोटल जो इनका बोकिंग है वो आप one day before your arrival होता है एक दिन जब आप जा रहे हैं उससे एक दिन पहले आप बोकिंग कर ले और अलग लग तरीके से दोनों ही comfortable है अपने आप में और इस तरीके से मुझ करते हैं आप भी तक तो को टाइगर दिखनी पा रहे हैं आप पर कुछ मंकी दिख रहे ह और बोकिंग है अबन इसके नाम किया है ज़् मैं नगे है से जरूर देंगे हुग कि उत्तव रहे है ब्रृ टुषिझ' और दोस्तों तो यह थी हमारी विजिट रंथंबो नेशनल पार्क के लिए और वोफुली अगर आपको इस पार्क में जाना है तो इसके से जो सबसे अगर आपको पड़ेगा वो पड़ेगा और सबसे जो चोटा नेशनल पार्क इंडिया का तो इसमें संभावना टाइगर दिखने की जादा है ठीक है क्योंकि नेरली यह जो पूरा स्क्वार फिट है इसका किलोमेटर एरिया जोतना में फैला हुआ है और इसमें से 400 किलोमेटर ओपन किया गया है नॉर्मल पीपल के लिए विजिट कर सकते हैं ठीक है और इस पूरे नेशनल पार्क में जो 400 किलोमेटर है उसके 10 जोन चानी का एरिया थोड़ो जादा है तो эт करने की संभावना थोड़ी से जादा रहते है ठीक है अगर आप जरूर विजिट करें। यॉप डिया घर को एक झाल पार जयघने में वाक्या हो एक उठ वाकई में आप टेखेंगे कि भीजागे को बच लिए ऐक कि तो आपक so many, love you all.